लमश्कार दोस्तों मैं रून मोर्या आपका चैनल HSC Environment में स्वागत करता हूं तो दोस्तों बेसिकली जो आज हमारे वीडियो का टॉपिक है फॉल्ट्री अनलीसिस क्या होता है इसे कैसे किया जाता है जो मुझे बात करते हैं तो ज्यादा समय नाग आते हुए हम आगे चलते हैं कि Faultry Analysis क्या होता है जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते है Faultry Analysis is one of the most important logic and probabilistic techniques used in probabilistic risk assessment and system reliability Faultry Analysis एक logic and probability technique है जिसके थुरू हम कोई भी probability risk assessment करते हैं और system की reliability assessment check किया जाता है और इसमें यह एक top-down approach है जिसके अंदर अगर कोई system fail हुआ है तो उसमें जो उसके basic event है उस fail होने के पीछे वो क्या है उसे हम find करते हैं तो बात करते आगे अब इसमें steps कौन-कौन से होती है किसी भी faultry analysis को करने की तो सबसे पहले identify the objective of the FTA जो भी आप FTA कर रहें उसका objective क्या है कोई system fail हुआ है तो कैसे हुआ है यह objective के अंदर आएगा define the top event of the FTA then other one is define the scope of FTA define the resolution of FTA define ground rules for FTA the first five steps involve the problem formulation for FTA जो first जो 5 है वो problem formulation करने के लिए FTA के अंदर और जो उसके बाद 6 और 7 और 8 वी step है वो construct the FTA, evaluate the FTA और interpreted the present result कोई भी accident हुआ उसका top जो हमें output मिलना था वो नहीं मिला तो उसके पीछे क्या basic event हो सकते है FTA के अंदर उसी सब चीजों को consider करके construct किया जाता है सो आगे देखते हैं अब इसमें हम कुछ symbols यूज़ करते हैं हम देखते हैं उस symbols का मतलब क्या होता अगर हम circle यूज़ करते हैं circle यूज़ करते हैं इसमें वो basic failure है कि मतलब जो system fail हुआ है उसके basic reason क्या थे अगर diamond है इसमें इसमें बैसिक fault जो diamond है उसके पीछे basic fault क्या था वो है rectangle it means the resultant event मतलब rectangle अगर हम यूज़ करते हैं तो हमें resultant event क्या मिला output हमें क्या मिला उसपे बात करते हैं double diamond means represent an event कौन सा event हुआ कैसे cause हुआ हुआ उसपे बारें बताता है house means represent the basic event सुदो अब next बात करते हैं हमें आप एक example लेते हैं जैसे हैं आप एक example मैंने लिया है for an emergency operation theater in hospital the power is obtained from the main city एक emergency hospital है जहाँ पे main city से हम वहाँ पे power ले रहे हैं और transformer जो है वो connected series में तो हमें इसमें देखते हैं कि अगर कोई system वहाँ पे जिसे हमें power flame fail हो रहा है और हमें वहाँ पे main line से जो switch main line से जो operation होना चाहिए वो नहीं मिल रहा है तो हम इसके पीछे क्या reason है उससे fault tree analysis करते हैं तो आगे देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हमें जो input मिल रहा है main line से मिल रहा है तो जैसा अभी हमने देखा कि हमने तीन input ले input x1, input x2, input x3 और हमें यहाँ पे output चाहिए लेकिन हमें यहाँ पे output नहीं मिला तो हम देखते हैं कि यह इसके पीछे क्या कारण हो सकता है तो हमने इसके लिए fault tree analysis conduct करा तो जो सबसे पहले है यहाँ पे हम देखते हैं कि यह जो top event है जो हमें output मिलना था वो नहीं मिला तो क्या हो तो उसके पीछे क्या कारण था तो हम यहाँ पे कुछ logic gates के use करते हैं जिसके अपन use से जो main उसके basic event जो हुए जिसके कारण वो fail हुआ है उससे हम find करते हैं फिस हमने end gate यहाँ पे use करा तो हमने देखा कि में में काँ से हो सकता है जो main smartphone हो सिस्टम है जहांसे main supply मिली वहाँ से फेल हो सकता है या तो transformer से फेल हो सकता है या फिर अगर power नहीं मिल रहा तो generator से फेल हो सकता है तो यहीं तीनों basic event है जिसके through जो system है failure of the system कोई system fail हुआ तो कैसे हुआ failure of the system जो यहां पर Fs Fs जो है वह हमारा जो main जो top event है उसे बोलते Fs तो वहां पर हमने देखा कि जो हमने दो input दिये Px1 और Px2 और जो तिसरा है वो दिया हमने Px3 तो Px1 जैसे हमने problem में देखा था 0.01 वहां से हमें voltage मिल रहा है Px2 अब हमें Px2 find करना है तो इसे हमें जो one है एक factor लेके चलते जब हमें reliability को consider करना है तो one minus 0.996 हमने उसको factor लेके consider का तो 0.04 जो Px2 हमें output मिलना था वो मिलना है और जो Px3 है Px3 हमने find करा 0.01 आया तो अब जो हमने पीछे देखा था यहां पर बात करते है Fs तो Fs के बाद हमने end gate लगा है और gate लगा है तो इसी के help से अब हम जो आगे का calculation है वो करेंगे हमने end gate लगा है means क्या Px1 प्लस Px2 वो दोनों add हुए minus Px into or gate जो हमने लगा है Px into Px2 और Px3 into करा हमने पूरे problem को solve करा उसके बाद जो हमारा final result है वो हमें मिला Fs 0.001396 यह हमें जो final जो हमारा top event है जहां पर हमको output मिलना था वो मिला है और जो हमें नहीं मिला जो output हमें actual मिलना था वो नहीं मिला तो उसके लिए reliability क्या consider करेंगे जो हमें RS मिला reliability किसी भी system का वो क्या हो one minus FS वो failure जो system का हुआ वो FS मिन्स failure of system तो हमने जो reliability निकाले उसकी one minus जो अभी हमारा final result आया वो उसको minus कर दिया तो जो reliability मिली हमें system की वो यह आ जाएगी तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला है तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीस कमेंट में बताइए और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं क्योंकि अगर मैं इससे चाहूं तो और की कोशि सब्सक्राइब करें अगर आप हमारे चैनल से जूड़ना चाहते हैं और हमारे आने वाला हर एक वीडियो का अपडेट लेना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में में मेरी LinkedIn पेज का लिंक और मेरे फेस्बूक पेज का लिंक सेयर कर दूँआ तो आप उसस हमसे जूड़ सकते हैं